हेलो गाइस, Technical Knight में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो एसएससी की तरफ से। गाइस, एसएससी में junior Engineer की रिक्रूटमेंट निकल के आई भी थी, जिसका कि सीबीटी वन का result आउट हो चुका है। तो इस वीडियो में जानेंगे सीबीटी वन की ऑफिशियल कट ऑफ क्या होने वाली है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल के लिए, और सीबीटी टू का एग्जामिनेशन किस दिन आपका हो जाएगा। तो देखिए, हमें इसके ऑफिशियल साइट पर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट आप इस साइट पर आ जाएंगे। सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस की अपडेट है। Junior engineer civil mechanical electrical examination declaration of result of paper first for shortlisting of candidate for appearing in paper second CBT. तो हम यहाँ पर डाउनलोड कर लेते हैं क्लिक करके। Staff selection commission conducted JE civil mechanical electrical examination paper first, जो कि नौ दस दो हज़ार तेईस से लेकर ग्यारह दस दो हज़ार तेईस at various centres all over country में हुए थे। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है categories wise cut off of details and number of candidate shortlist to appear in paper second CBT of the examination as follow. Civil engineering की कट ऑफ के बारे में बात करें तो काफ़ी कम कट ऑफ देखने को मिलती है यहाँ पर। देखिए सबसे पहले यहाँ पर एससी की कट ऑफ है 89.36। कैंडिडेट अवेलेबल हैं, देख सकते हैं कैंडिडेट अवेलेबल हम डिस्कस नहीं करेंगे, केवल हम यहाँ पर कट ऑफ के बारे में देख लेते हैं। एसटी की 87, ओबीसी की 106, ईडब्ल्यूएस की 98, ईडब्ल्यूएस की काफ़ी कम गई है ओबीसी से, यूआर की 108, उसके बाद OH, HH, other PWD candidate के लिए देख सकते हैं। टोटल दस हज़ार एक सौ चौवन कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं, जिसमें कि यूआर में एससी के तीन सौ अट्ठासी, एसटी के दो सौ ग्यारह, ओबीसी के दो हज़ार नौ सौ छब्बीस, ईडब्ल्यूएस के आठ सौ साठ और तीन कैंडिडेट ओएच और एक कैंडिडेट एचएच के शामिल हैं यूआर कैटेगरी में। इसी क्रम में हम देखते हैं इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की कंबाइंड यहाँ पर कट ऑफ देखने को मिलती है, जो कि एससी की काफ़ी हाई है एक सौ सोलह, एसटी की एक सौ पाँच, ओबीसी की एक सौ इकतीस, ईडब्ल्यूएस की एक सौ पच्चीस, यूआर की एक सौ इकतीस, ओएच की एक सौ चार, एचएच की एक सौ नौ। जो भी हमने आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बताया था इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की, तो लगभग आपको उतनी कट ऑफ देखने को मिलती है। टोटल जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए गए हैं दो हज़ार तिहत्तर। UR candidate shown above fifty nine candidate SC की यूआर में क्वालिफाई हुए हैं, एसटी की ग्यारह, ओबीसी के सात सौ सत्तर, ईडब्ल्यूएस के एक सौ इक्यानवे, एक कैंडिडेट ओएच का और एक कैंडिडेट अदर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। देखिए paper second of JE examination is schedule on चार दिसंबर दो हज़ार तेईस, यानी कि जो आपको एग्जामिनेशन डेट बताई गई थी उसी एग्जामिनेशन डेट को आपको एग्जामिनेशन हो जाएगा। Admission certificate to the shortlist candidate will be uploaded on the website of the respective regional office in due course of time. बात करते हैं फाइनल आंसर की, as well as marks of the qualified non qualified candidate in paper first will be made available on the website of the commission in due course. तो जैसे ही इसकी फाइनल आंसर की आउट होगी और फाइनल result, यानी कि जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई हैं और जो कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं है वो अपने मार्क्स कैसे चेक करेंगे, जैसे इसकी लिंक आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जरूर सूचित करेंगे। तो जो भी कैंडिडेट अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब जरूर कर लें। यही एक अपडेट देनी थी। वीडियो पसंद है वीडियो लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।